वाह बाबा, क्या लस्सी बनाई है आपने, आपकी तरह matka lassi तो कोई भी नहीं बना सकता। बच्चे कह तो ठीक रहे हैं जी, ना जाने आप इतनी अच्छी matka lassi कैसे बना लेते हैं।
ये तो बस Banke Bihari की कृपा है।
एक दिन देखना बाबा, हम भी बिल्कुल आपकी तरह matka lassi बनाएंगे और एक बड़ा सा रेस्टोरेंट खोलेंगे। फिर आप उस रेस्टोरेंट को संभालना, फिर आपको रोज रोज ऐसे कड़ी धूप में matka lassi बेचने के लिए नहीं जाना पड़ेगा।
<laughs> भगवान करे तुम्हारा हर सपना पूरा हो।
अरे घर पर है कोई क्या?
इस समय कौन है?
आप बैठिए, मैं देखती हूँ। इतना कहकर मोहिनी घर के बाहर जाती है।
जी श्रीमान श्याम जी का घर यही है क्या?
जी।
ये लीजिए, उनके नाम से चिट्ठी आई है।
पोस्टमैन मोहिनी को चिट्ठी देकर चला जाता है, जिसके बाद मोहिनी चिट्ठी लेकर श्याम के पास जाती है। किसकी चिट्ठी है जी?
वो रामनगर वाली मौसी जी है ना, उनकी चिट्ठी है। उनकी तबीयत काफी ज्यादा खराब है, इसलिए हमें मिलने के लिए बुलाया है।
फिर तो हमें फौरन ही निकल जाना चाहिए।
बेटा, हम दो दिन के लिए जा रहे हैं, तब तक तुम दोनों घर का अच्छे से ख्याल रखना। हम जल्द से जल्द लौटने की कोशिश करेंगे, ठीक है?
ठीक है बाबा। श्याम मोहिनी जल्दी से सामान पैक करते हैं और बस पकड़कर रामनगर के लिए निकल जाते हैं। रास्ता पहाड़ी इलाके से होकर जा रहा था। श्याम और मोहिनी कई घंटे का सफर तय करके रामनगर पहुंचने ही वाले होते हैं कि तभी अचानक पहाड़ों पर लैंडस्लाइडिंग हो जाती है, जिसके चलते एक बड़ा पत्थर उनके बस में आ गिरता है और बस में मौजूद हर एक पैसेंजर पत्थर के नीचे दबकर मर जाता है। और देखते ही देखते पंक्ति और Tara दोनों बहनें अनाथ हो जाती हैं। दीदी, माँ बाबा हमें क्यों छोड़कर चले गए? क्यों भगवान ने हमारे माँ बाप को हमसे दूर कर दिया? तुझे पता है ना, भगवान अच्छे लोगों को जल्दी अपने पास बुला लेता है। हमारे माँ बाप भी तो अच्छे इंसान थे ना, इसलिए भगवान ने उन्हें अपने पास बुला लिया। दोनों बहनें एक दूसरे को लिपट कर रो रही थी कि तभी वहां पर उनका मकान मालिक भजनलाल आता है।
अगर तुम दोनों बहनों का रोना धोना हो गया हो तो मेरे घर का किराया निकालो।
भजनलाल जी, आप क्या कह रहे हैं? आप तो जानते हैं कि हमारे माँ बाप इस दुनिया में नहीं रहे, हम किराया कैसे देंगे? भगवान के लिए हम पर रहम कीजिए।
ठीक है, एक महीने की मोहलत दे रहा हूँ। अगर एक महीने के अंदर मेरा किराया नहीं दिया तो खुद ही मकान खाली कर देना।
इतना कहकर भजनलाल वहां से चला जाता है। दीदी, अब हम लोग कहाँ से पैसे लेकर आएंगे? अब हम वही करेंगे जो हमारे बाबा करते थे। मैंने बाबा को कई बार matka lassi बनाते हुए देखा था। अब हम भी उनकी तरह matka lassi बनाएंगे और बेचेंगे। दोनों बहनें मिलकर मटके के अंदर दही जमाती हैं और दही जमाने के बाद जिस तरह से श्याम दही के अंदर चीनी डालकर उसे अच्छे से मिलाकर उस पर मलाई डालकर matka lassi बनाया करता था, वैसे ही दोनों बहनें बनाती हैं और अपने बाबा के ठेले पर matka lassi बनाकर उसे बेचने के लिए निकल जाती हैं। matka lassi ले लो, ठंडी ठंडी मीठी मीठी matka lassi ले लो।
एक गिलास matka lassi देना।
ये लीजिए साहब।
छी, ये matka lassi है या कोई खट्टा पानी? तुम्हारी सारी matka lassi तो खराब है।
नहीं साहब, हमने तो ये matka lassi सुबह सुबह ही बनाई है, तो ये खराब कैसे हो सकती है?
अगर यकीन नहीं हो रहा तो खुद ही पीकर देख लो।
दोनों बहनें जैसे ही matka lassi पीती हैं तो फौरन उसे थूक देती हैं। गर्मी की वजह से सारी matka lassi खराब होकर खट्टी हो चुकी थी, जिसके चलते अब दोनों बहनें फिर से matka lassi के लिए दही जमाती हैं, लेकिन गर्मी के चलते बार बार दही फट जाता है। ये क्या दीदी, आज फिर ये दही फट गया, ये दही जम क्यों नहीं रहा है? पंक्ति मेरी बहन, तो परेशान मत हो, गर्मी है ना इसलिए ये दही फट रहा है। हम एक काम करते हैं, हम इस मटके की चारों तरफ गीला कपड़ा बांध देते हैं, क्या पता उसकी ठंडक की वजह से दही ना फटे। दोनों बहनें मटके के ऊपर गीला कपड़ा बांध देती हैं, जिसके चलते दही नहीं फटता। लेकिन इस बार भी तारा और पंक्ति की बनाई हुई लस्सी लोगों को पसंद नहीं आती है, जिसके चलते दोनों बहनों की बिल्कुल ना के बराबर कमाई होती है। दीदी, हम कब तक यूं चावल दाल ही खाते रहेंगे? हम जितना कमा रहे हैं उसमें भी ये दाल चावल हम कितनी मुश्किल से खरीद पाते हैं, ये तुम अच्छी तरह से जानती हो पंक्ति। अगर आज माँ बाबा जिंदा होते तो हमें रोज रोज दाल चावल खाकर गुजारा ना करना पड़ता। मुझे तो डर है अगर हमारी matka lassi ना बिकी तो वो भजनलाल हमें घर से निकाल देगा, फिर हम दोनों अनाथ बहनें कहाँ जाएंगे? दोनों बहनें खाना खाते खाते रोने लगती हैं, जिसके बाद अगले दिन दोनों बहनें फिर से matka lassi बनाकर बेचने के लिए जाती हैं, लेकिन इस बार भी उनकी कुछ खास कमाई नहीं हो पाती और निराश होकर दोनों बहनें घर लौट रही होती हैं। पंक्ति, कितनी तेज धूप हो रही है, अब तो मुझसे और नहीं चला जा रहा है। एक काम करते हैं, इस जंगल के रास्ते से होकर घर जाते हैं। ठीक है दीदी। दोनों बहनें जंगल के रास्ते से होकर घर जा रही होती हैं कि तभी उनकी नजर एक तालाब में पड़ती है, जिसका पानी धूप की वजह से आधे से ज्यादा सूख चुका था। कि तभी वो देखती हैं कि उस तालाब के अंदर थोड़े बचे पानी में एक मछली है। दीदी, अगर ये थोड़ा सा पानी भी सूख गया तो मछली तो बिना पानी के तड़प कर मर जाएगी। एक काम करते हैं, हम इस मछली को जो हमारे घर के पास तालाब है वहां ले जाते हैं, इसे उस तालाब में डाल देंगे। तारा मटके के अंदर से सारी लस्सी फेंक कर उसके अंदर उस तालाब का बचा हुआ पानी और उस मछली को डालते हैं और सीधा अपने घर के पास बने तालाब में ले जाकर उस मछली को डाल देते हैं। साथ ही साथ उसके खाने के लिए थोड़े बहुत चावल डाल देते हैं और अब वो दोनों बहनें अपने साथ साथ उस मछली का भी पालन पोषण करने लगती हैं और ऐसे ही कुछ दिन गुजर जाते हैं।
अरे ये आखिरी बार तुम्हें एक हफ्ते की मोहलत दे रहा हूँ, अगर इस हफ्ते में मेरा किराया नहीं आएगा तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा।
अब बहुत हो गया, हम और कब तक ऐसे घुट घुट कर जिएंगे? इससे अच्छा है कि हम लोग मर जाते हैं।
दोनों बहनें जिंदगी से हार चुकी थीं, इसलिए वो दोनों अपने घर के पास वाले तालाब के पास जाती हैं और उसके अंदर कूद कर जान देने की कोशिश करती हैं कि तभी उनके सामने वही मछली आ जाती है और देखते ही देखते वो छोटी सी मछली एक जलपरी का रूप ले लेती है। रुक जाओ, ये तुम दोनों क्या करने जा रहे हो? कौन हो तुम? मैं जलपरी हूँ। मैं वही मछली हूँ जिसकी तुमने मदद की थी। मैं तुम्हारी सारी परेशानी जानती हूँ, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि तुम दोनों अपनी जान दे दो। तुम जिस मटके के अंदर लस्सी बनाती हो वह मटका लेकर आओ। जलपरी के कहने पर पंक्ति घर के अंदर जाती है और मटका लाकर जलपरी के सामने रख देती है, जिसके बाद जलपरी उस मटके पर अपनी कुछ जादुई शक्तियां डालती है। अब ये मटका कोई साधारण मटका नहीं बल्कि जादुई मटका बन चुका है और अब ये जादुई मटका ही तुम्हारी किस्मत बदलेगा। इतना कहकर जलपरी वहां से गायब हो जाती है। दोनों बहनें मटके को घर ले आती हैं और फिर से एक बार और दही जमा कर बिल्कुल अपने बाबा की तरह लस्सी बनाकर बेचने के लिए जाती हैं।
जरा एक गिलास matka lassi तो देना।
दोनों बहनें उस आदमी को डर डर के matka lassi देती हैं, लेकिन जैसे ही वो आदमी matka lassi पीता है,
अरे वाह, क्या matka lassi बनाई है, इसे पीकर तो मेरा पूरा शरीर झूम उठा। इतनी स्वादिष्ट matka lassi तो मैंने कभी नहीं पी। एक काम करिए, दो गिलास matka lassi मेरे लिए पैक भी करवा दीजिए।
पहली बार किसी कस्टमर के मुंह से अपनी matka lassi की तारीफ सुन दोनों बहनें बहुत ज्यादा खुश होती हैं, जिसके बाद अब जो भी दोनों बहनों की matka lassi पीता उसकी तारीफ करते रुकता नहीं। दीदी, हमें सुबह से शाम हो गई और ये matka lassi तो खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही है। इसका मतलब ये सच में जादुई मटका बन चुका है और इसके जादू की वजह से लस्सी नहीं खत्म हो रही है। शायद इस जादुई मटके की वजह से ही सभी को ये लस्सी इतनी पसंद आ रही है। दोनों बहनें जादुई मटके के बारे में सोच सोच कर बहुत खुश होती हैं।
अरे भाई कितनी बकवास matka lassi बनाता है वो लस्सी वाला, सारा मूड ही खराब हो गया।
अरे जहां से मैं matka lassi पीता हूँ, अगर वहां से तुमने एक बार matka lassi पी ली ना तो matka lassi के फैन हो जाओगे।
अब दोनों बहनें जादुई matka lassi बेचकर इतने पैसे कमा लेती हैं कि अब वो आसानी से अपना घर का किराया दे देती हैं। ये लीजिए, अब तो आप हमें घर से नहीं निकालेंगे ना?
अरे नहीं नहीं, बस तुम दोनों बहनें किराया समय पर देना।
दोनों अनाथ बहनों के हाथ की जादुई matka lassi पीने के लिए अब आसपास वाले ही नहीं बल्कि दूर दूर से लोग आया करते थे।
एक्सक्यूज मी, क्या आप ही वो दोनों बहनें हैं जो matka lassi बनाती हैं?
जी हाँ, लेकिन आप कौन? हमने आपको पहचाना नहीं।
हाँ, मेरा नाम उमेश है और मैं शहर के सबसे बड़े फाइव स्टार होटल का मालिक हूँ। मेरे होटल में हर तरह की खाने पीने की चीजें हैं, लेकिन आपकी जैसी बनाई हुई matka lassi नहीं है। अगर आप दोनों बहनें मेरे होटल के लिए matka lassi बनाएंगी तो मैं आपको पर मंथ एक लाख रुपए दूंगा।
एक लाख, इतनी बड़ी रकम सुन दोनों बहनें इसके लिए मना नहीं कर पाती, जिसके बाद दोनों बहनों के हाथ की matka lassi सभी कस्टमर को पसंद आती है और कुछ महीनों में दोनों बहनें jadui matka lassi की वजह से इतना पैसा कमा लेती हैं जिसमें वो अब खुद के सपनों का रेस्टोरेंट खोल लेती हैं और jadui matka lassi की मदद से हर गरीब और बेसहारा लोगों की भी मदद करती हैं और एक अच्छा जीवन जीती हैं।